NEWS18 के एजेंडा पंजाब में पंजाब सरकार के बिजली मंत्री ने कहा कि किसानों की मुफ्त बिजली जारी रहेगी, तो वहीं शिक्षा मंत्री ने हर स्कूल में वाईफाई लगाने की बात कही। NRI मंत्री ने कहा कि वो पंजाब में ही रोजगार देने का प्रयास कर रहे हैं, तो ट्रांसपोर्ट मंत्री ने कहा कि पंजाब से दिल्ली हवाई अड्डे के लिए अलग-अलग शहरों में बसें चलाई गई हैं। खेल मंत्री ने दावा किया कि पंजाब में खिलाड़ियों के लिए 100% नौकरी की गारंटी दी गई।
जब aam aadmi party की सरकार आई थी दो हज़ार बाईस में, तो हमने चुनाव में के दौरान लोगों के साथ गारंटी के रूप में प्रॉमिस किया था कि हम आपको 600 यूनिट बिजली फ्री देंगे।
स्कूल ऑफ एमिनेंस हमारे माननीय मुख्यमंत्री साहब का ड्रीम प्रोजेक्ट है। तो प्रैक्टिस ये है कि पूरे पंजाब में 117 स्कूल, हर कॉन्स्टिट्यूंसी वाइज, हर विधानसभा वाइज हमने एक एक स्कूल आइडेंटिफाई कर कर उसमें शानदार इंफ्रास्ट्रक्चर देना।
मेरी सोचनी है और मैं समझता हूँ कि कनाडा और अ, पंज- अ, इंडिया और अमेरिका वगैरह जितने भी देश हैं बाहर, हमारे संबंध जो है वो अच्छे होने चाहिए।
जब से aam aadmi party की सरकार आई है, सबसे पहले तो जो दिल्ली एयरपोर्ट को बसें चली हैं हमारी वॉल्वो, पीआरटीसी की, पनबस की, वो हमारे नेशनल कन्वीनर मुख्यमंत्री दिल्ली श्री Arvind Kejriwal जी और सरदार भगवंत सिंह मान मुख्यमंत्री पंजाब, उन्होंने जलंधर से हरी झंडी दे के रवाना की थी बसें।
हंड्रेड परसेंट उसमें नौकरी की गारंटी की गई है, क्योंकि अ, पहले जितने भी हमारे स्पोर्ट्स पर्सन थे उनकी यही शिकायत थी कि हम मेडल लेके आ जाते हैं, उसके बाद नौकरी नहीं मिलती। अगर तो इलेक्शन ईयर है तो कैश अवार्ड भी, नौकरी भी, अगर इलेक्शन ईयर नहीं है तो कुछ भी नहीं मिलता था।